शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak लगातार सुर्खियों में बने हुए हैं। KK Pathak दूसरे के कामों में बाधा डालने के लिए काफी ज्यादा चर्चाओं में बने रहते हैं। KK Pathak आए दिन दूसरे को काम इतना ज्यादा सिखाते हैं कि कभी-कभी उनके लिए ये परेशानी बन जाती है। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं news4Nation. KK Pathak ने एक बार फिर कुछ ऐसा ही किया है जिसके कारण वो सुर्खियों में आ गए हैं। जब से शिक्षा विभाग के एसीएस KK Pathak बने हैं तब से लगातार शिक्षा विभाग और शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak चर्चाओं में बने हुए हैं। एक तरफ जहां राजभवन और KK Pathak में लगातार तल्ख देखने को मिल रही है, तो वहीं दूसरी ओर पाठक दूसरे विभागों में भी काम को लेकर उन्हें आदेश देते हुए नजर आ रहे हैं। के पाठक दूसरे विभागों में भी सलाह देते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल किसी से भी टकरा जाने के तेवर के कारण सुर्खियों में रहने वाले bihar siksha vibhag के अपर मुख्य सचिव KK Pathak अब चुनाव आयोग को भी उचित और अनुचित समझाने लगे हैं। शिक्षा विभाग के एसीएस KK Pathak ने राज्य के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी को पत्र लिखकर कहा है कि उनके विभाग में आउटसोर्सिंग के जरिए तैनात अस्थायी कर्मियों को लोकसभा चुनाव की ड्यूटी में लगाना अनुचित है। KK Pathak ने CEO से कहा है कि वे सभी जिलों के जिला निर्वाचन पदाधिकारी को निर्देश दें कि ऐसे स्टाफ को लोकसभा चुनाव में काम में न लाया जाए। सोमवार को राज्यपाल rajendra viswnath arlekar के स्पष्ट बुलावे के बावजूद पाठक ने राजभवन नहीं जाने की खबर ठंडी नहीं हुई कि चुनाव आयोग से उनके पंगे लेने की खबर सामने आ गई। यूनिवर्सिटी के कामकाज में पाठक और शिक्षा विभाग की दखल, उसकी वजह से राजभवन और सरकार के बीच तनातनी और इस बीच अब पीस रहे यूनिवर्सिटी के वीसी को लेकर राजभवन ने पाठक को सुबह 10 बजे राज्यपाल से मिलने को कल बुलाया था। राज्यपाल अपने दफ्तर में इंतजार करते रहे लेकिन पाठक नहीं पहुंचे। अब 1980 बैच के आईएएस अफसर KK Pathak ने bihar के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी को पत्र लिखकर उनकी आउटसोर्सिंग के माध्यम से अस्थायी रूप से नियुक्ति कर्मियों को चुनाव में कार्य में लगाने की अनुचित नहीं बताया है। पाठक ने अपने पत्र में चुनाव आयोग को बताया है कि राज्य में प्राप्त संख्या में शिक्षक और शिक्षाकर्मी हैं जिन्हें लोकसभा चुनाव की ड्यूटी में लगाया गया है। पाठक ने मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी से आग्रह किया है कि वो अपने स्तर से जिला निर्वाचन पदाधिकारियों को निर्देश दे कि शिक्षा विभाग के आउटसोर्सिंग कर्मियों को चुनाव ड्यूटी में नहीं लगाया जाएगा। पाठक के पत्र पर चुनाव आयोग का स्टैंड लेते हैं। प्रशासनिक हलकों में इसका इंतजार किया जा रहा है। अब आप देख सकते हैं कि KK Pathak चुनाव आयोग को सलाह देने चले हैं। KK Pathak अब राजभवन से तो पहले भिड़ चुके ही थे, अब KK Pathak चुनाव आयोग को बता रहे हैं कि किन्हें ड्यूटी पे लगाना चाहिए और किन्हें ड्यूटी पे नहीं लगाना चाहिए। अब देखना होगा कि KK Pathak के इस बड़ी दखल अंदाजी से चुनाव आयोग की तरफ से क्या कुछ खबर निकलकर सामने आती है।